नमस्कार दोस्तों मैं सुमिश शर्मा एक बार फिर आप लोगों का गुरुभारा चैनल पर स्वागत करता हूं आज मैं आप लोगों को इन और्गेनिक मैजिक के एक और पार्ट में लहीं चलता हूं जहां आप लोग थर्मल डिकंपोजिशन आफ एमोनियम सॉल्ट देखेंगे थर्मल डिकंपोजिशन मतलब ऐसे सॉल्ट का जिसके अंदर एक एमोनियम आयन ही है आपका ठीक है तो देखने की बहुत असान ट्रेक है मैंने तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया जिससे आपके सारे लगबक सारे के सारे हमोनियम सॉल्ट का थर्मल डिकंपोजिशन खथम होजाता है ट्रिक क्या है उससे समझाता हूं सबसे परला पार्ट क्या करना है हीटिंग ओ व ओन्प फारट के अदर जो हम बात कर रहे हैं उसमें सबसे पहली तिक यह है कि अगर आपका जो भी दूसरा वाला एनाइन है मतलब क्योंकि देखो भाईया कैटाइन तो कौन होगा एनेच फॉर प्लस होगा तो जो एनाइन है वो वीक ऑक्सेडाइजिंग है अब आप बोलो को वीक ऑक्सेडाइजिंग कैसे पेचाने और कुछ नहीं आप स्ट्रॉंग त एसे होती है तो जो उसका एनाइन होगा वह भी बहुत ही स्ट्रॉंग ऑक्सेडाइजिंग एजेंट होगा बस इतने से कुछ बंदों को जानके रखो बाकी सब हमारे वीक हैं कुछ नहीं अब देखो इन तीन के इलाबा जो भी है सब वीक हैं सियल माइनास यह सारे तो इन दोने हनिक भी निकल गया क्या बच्यां एक इस से दसे वात करू तो देखो एनिए स्थे निकलगा लेकर बचेंगे आपके दो तो मृटमी ड्री ऌस फन अटीने के डिए 94 तो क्या बचा कग coin कहा हैं इस यृञट इज कि कई और आनि करना क्या है जो बचा हुआ मल विच्ट इसे लिख देना तो भ्या इधर बात करो जिखो तो इसके लिए भी एक कॉमंट रहे कि सबसे व्यले निकाल दिया करो चलो एक काम करता हूं सब में से निकालो नेट्रोजन नेट्रोजन और नेट्रोजन दूसरे स्टेप में क्या करना है बचा हुआ जितना भी पानी है मतलब S2O है उसे निकालना है अगर मैं यहां पर निकाल तो दो निकल गए बोलो कितने एच बचे आपके 8H बचे आठ बचे तो कितने एस टू निकलेंगे 4S2 इधर भी यही स्टेब लेके आता हूं देखो मैंने क्या किया एक बहुती थिल लाइन से चीजों को डिवाइड गया है ताकि आपको याद करन तो यहां पर भी कितने एस टू निकलेंगे दो अपका अंसर आजाएगा बताओ यह कितने इस टू निकलेंगे 2S2 अब बात आती है क्या लिखा जाए जो बच गया है ना इन दोनों को हटा के वो इस compound से सब्स्ट्रेक्ट कर दो आपका answer आ जाएगा बताओ वह यह कितने हैं चार ओक्सीजन का लॉस हुआ है आप चार ओक्सीजन का लॉस हुआ तो क्या बन गया Cr2 O3 थैना इदर बात करता हूं बच्छो इसमें से भी और वही यह जितने को यह पो ये जह लॉस है कितने को यह घूऴन यह चार क्या फइलमिचंगमबाद्चियन को O2 इसके तरह convert हो जाए खेर वो भी आते आते चीज़े आजाएगी बहुत सिंपल और बहुत सिंपल शब्दों में हमने दो वार डिफाइन कर आप बात आती है तीसरी तो अब देखते हैं जब आपका जो एनाइन है उसमें खुद में नाइट्रोजन है तो क्या करना है कुछ चलते हैं इसको धीरी-धीरी करके यह था बताते है एन एज 4 प्लस और दूसरा कंटेंट कौन है इसका अनो 3-ब इसकी औक्स नमबर निकालो तो क्या हो गया X 4 is equal to फ्लस फन दिए X is equal to minus 3 इसकी औक्स प्लस नमबर निकालो X minus 6 is equal to minus 1 दिए एक्स इस to plus 5 देखो बच्चो इसकी कित्ती आ गई माइनस 3 इसकी कित्ती आ गई plus 5 अब आपने क्या करना सीधे सीधे एवरेज बिल्कुल बच्चों वाला खेल क्या करना है minus 3 plus 5 divided by कितने nitrogen थे 2 थे तो इधर किया देखो 2 by 2 कितना बचा अब दोस्तों एक बात बताओ nitrogen पर पॉजिटिव चार्ड चड़ाना है तो उसे किसके साथ combine करो hydrogen के साथ या oxygen के साथ hydrogen तो इलेक्ट्रो पॉजिटिव है तो उल्टे नेगिटिव आ जाएगा तो इसके साथ करों जो ज्यादा इलेक्ट्रो नेगिटिव हो इससे वह कौन है oxygen तो इस पर क्या चला देगा पॉजिटिव बताओ भया oxygen पर क्या करता हूं तो यह एंटू प्लस हाफ और टू के इंदा कर्णवर्ट हो जाता है वह एक अलग बात है तीन सो से पहले एंटू और तीन सो के बाद है चलो इधर लिखी दें दो एच्टू ओ ठीक है अब बच्चों यहां देखो इसके oxidation नंबर क्या है माइनस थ्री और इसकी आएगी प्लस थ्री एक बात बताओ माइनस थ्री प्लस थ्री दोनों को कमाइन गया कितना oxidation नंबर बन गया भाई यह जीरो डिवाइड़ वाइट टू इस इकल डू जीरो ही तो हो गया जीरो हो गया निट्रोजन विच जीरो बोलो क्या बनाएगा एंटू सिंपल ना तो एंटू बन गया और जितने हैस्टू बचे वह लिख दिया हमारे तो मॉल ओफ एस्टू निकल जाएंगे आपके अब अच्छो इधर बात करें तो यह माइनस थ्री है और इस पूरा यह जाइड आयन पर कितना बनेगा अच्छा इधर से मैं ले लो देखो एंच 4 पे तो क्या है प्लस 1 है और यह पूरे अगर नेगेट यह एक बात जानते हो अगर नेगटिब चड़ाना है तो इसको प्रूंगा बनने वाला फूड़िक्त होगा थर्मल विकंपोजिशन बेड़ेट इस एंटू n2 h2 यहां है न यहां n2 h2 देखो मैंने जो trick बताई इस trick के बीच में बहुत ही thin line है सारी चीजों के बीच में difference करना आप बस इस thin line को पकड़ के चलोगे आप से कभी कोई कलती नहीं होगी एक बार मैंने बताया फिर से आप वीडियो को शुरू से चुरू करना और यह inorganic का magic आपको आ जायेगा तो मैं आप लोगों से वही magic tricks शेयर कर रहा हूं जिससे आप बन जाओगे inorganic के जादूगर आप इस part को note कर सकते हैं तब तक के लिए दोस्तों जैहिंद